नमस्कार, RS Annapurnna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम गणपति बापा को चढ़ने वाला प्रसाद मोदक बनाएँगे, लेकिन हम इसे अलग तरीके से बनाएँगे। हमने पके pumpkin का मोदक बनाया है, जिसे कहीं कोहड़ा या कहीं-कहीं भोपड़ा भी कहा जाता है। हमने यह पका हुआ pumpkin लिया है, इसे ग्रेट कर लिया है। एक कप pumpkin लेकर हमने कढ़ाई में डाल दिया और आधा कप पानी डाला है और इसे ढककर हम गलने तक पकाएँगे। देखिए pumpkin भी अब गल चुका है और पानी भी इसमें थोड़ा है, तो इसे हम पूरा अच्छे से सुखा लेते हैं। इसे फिर से ढक देते हैं। अब इसमें का पानी भी जल चुका है, तो अब इस स्टेज पर हम क्या करेंगे कि हम इसमें गुड़ डाल देते हैं। हमने यहाँ आधा कप गुड़ लिया है, जिसे छोटे-छोटे टुकड़ों में फोड़ लिया है। Pumpkin भी मीठा होता है, तो उस हिसाब से गुड़ डालिएगा। गुड़ देखिए मेल्ट हो चुका है। इसे भी हमें पूरा ड्राई कर लेना है। देखिए इसमें का भी पानी पूरा सूख गया है। तो अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच मलाई। हमने दूध की मलाई डाली है। आप चाहे तो खोआ, जिसे हम मावा कहते हैं, उसे भी डाल सकते हैं, या फिर आप दूध की मलाई भी डाल सकते हैं, चाहे तो मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। इसे भी हमने पूरा अच्छी तरह पका लिया है। देखिए अब ये बिल्कुल ड्राई हो गया है। इसे हमें अच्छी तरह पका लेना है। अब हम इसमें डाल देते हैं दो चम्मच ग्रेट किया हुआ नारियल और दो चम्मच भुना हुआ तिल, एक चम्मच भुना हुआ खसखस। इसे हम डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। इसमें हमने डाल दिया है आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक पिंच जायफल पाउडर। इन सबको हमने अच्छी तरह मिला लिया है। और लास्ट में हम इसमें डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच सोट पाउडर और इसे भी मिला देते हैं। यह हमारा मिश्रण तैयार है। अब गैस बंद करके इसे ठंडा करने के लिए रख देते हैं। जब तक यह ठंडा होता है तब तक हम आटा तैयार कर लेते हैं। हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है। आप चाहे तो आधा आटा आधा मैदा ले सकते हैं या फिर सिर्फ मैदे में भी बना सकते हैं। हमने यहाँ गेहूं का आटा लिया है। इसमें डाल दिया एक पिंच नमक और एक चम्मच घी, जिसे हमने मेल्ट करके डाला है। इसे अच्छे से मिला लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक टाइट डो तैयार करना है हमें। देखिए हमने बिल्कुल टाइट आटा तैयार कर लिया है।
अब इस डो को हम ढक कर 10 मिनट के लिए रख देते हैं। 10 मिनट के बाद हम इसे एक बार फिर से अच्छे से मसल कर तैयार करेंगे। आ, हमने इसमें एक चम्मच घी और डाला है और इसे अच्छे से मसलते हुए हम इसे रेडी कर लेते हैं। इसे चिकना कर लेना है हमें अच्छे से। अब हम इसके इक्वल लोइयाँ बना लेते हैं। देखिए हमने इसे एक बर्तन में रख दिया। अब चकले पे हम इसे बेलेंगे। इसे हमें रोटी की तरह बेल लेना है बड़ा। इस तरह सूखा आटा लगाते हुए हम इसे बेल लेते हैं। देखिए हमने इस तरह इसे इतना पतला बना लिया है। अब हम किसी कटोरी या ग्लास के सहायता से इसे गोल गोल छोटी छोटी पूरियाँ काट लेंगे। अगर आपके पास कटर हो तो आप कटर की सहायता से भी काट सकते हैं। इसी तरह हम सभी रोटी को बेल करके इसी तरह छोटी छोटी पूरियाँ बना लेते हैं। अब हम मोदक बनाएँगे। इस तरह देखिए, एक पूरी लेकर किनारों को मोड़ते हुए बीच में हम इस मिश्रण को भर देते हैं। हमने स्टफिंग भर दी है। अब धीरे धीरे इसे अंदर की ओर दबाते हुए हमें ऊपर की ओर लेके जाना है और इस तरह मोड़ देना है। देखिए, सभी को चिपका देना है। ये हमारा मोदक बनकर तैयार हुआ। ये देखिए, इसी तरह हम दूसरा भी आपको करके बताते हैं। हमें इस तरह किनारे से पिंच करते हुए इस तरह हमें मोड़ लेना है। देखिए, इस तरह हमने मोड़ लिया। अब हम इसमें ये फिलिंग भर देते हैं और ऊपर की ओर इसे दबाते हुए लेकर आएँगे और इस तरह ऊपर में चिपका देते हैं। ये देखिए, हमारा मोदक इस तरह बन जाएगा। इसी तरह हमने सभी मोदक बनाकर रेडी कर लिया है। तेल को हमने गर्म कर लिया। तेल अच्छी तरह गर्म हो गया है। अब हम इसमें मोदक डाल देते हैं। एक एक करके सभी मोदक डाल देंगे और इस समय हमने गैस का फ्लेम मीडियम रखा है। एक बार में जितना मोदक आएगा उतना हम कढ़ाई में डाल करके इसे फ्राई करेंगे। इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। देखिए धीरे धीरे अब इसका कलर चेंज हो रहा है। हमारा मोदक गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं।
इसी तरह बाकी सभी मोदक को हम फ्राई करके निकाल लेंगे। हमने सभी मोदक कढ़ाई में डाल दिए हैं। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए हमारा मोदक बनकर रेडी है। ये मोदक खाने में बहुत टेस्टी होता है, आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।